हाई आज हमें एक और सूपर डीटेल्ड डिसकेशन करेंगे जिसमें केमिस्ट्री सब्जेक्ट में 180 स्कोर करने के लिए बेसिक से एडवांस तक हर एक चीज डिसकस होगे और हम लोग अभी इसी वक्त स्टार्ट कर रहे हैं हम कुछ बेसिक जनरल चीजों से स्टार्ट करेंगे और वीडियो के एंड तक हम केमिस्ट्री में 180 स्कोर करने के हर एक एस्पेट को कवर कर चुके होंगे सो मेक शुर आप एंड तक अपना कंसेंट्रेशन बनाए रखें क्योंकि मेरी खुद की प्रेपरेशन में केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट था जो मुझे बिलकुल नहीं आता था और अपने नीट एक्जाम के आने तक मैंने अपने केमिस्ट्री सब्जेक्ट को बाकी सब्जेक्ट जितना ही स्ट्रॉंग बना दिया था Okay, so first things first, chemistry के साथ problem ये है कि जब आप अपनी preparation स्टार्ट करेंगे तो आपको बोला जाएगा कि chemistry आसान होती है Most of the लोग need के subject सो कुछ ऐसे categorize करते हैं Physics बहुत मुश्किल होती है और chemistry और biology दोनों easy scoring subjects हैं लेकिन मेरे हिसाब से ऐसा नहीं है Physics एक high effort subject है, biology एक low effort subject है लेकिन chemistry need का सबसे versatile subject है Chemistry सच में high scoring तब ही बनेगा जब आप पहले तो इसे seriously लेना start करो और फिर इस पे efforts दो अब आप अपनी preparation में अभी किसी भी level पर हो, सबसे पहले तो अपना इम सिर्फ और सिर्फ 1AT पर रखो और उसी के according चीज़े plan करना start करो अब जिनको pattern पहले से नहीं पता, आज हम need UG examination के चार equal parts में से second part को discuss करने वाले है Chemistry आपको chemistry subject तीन equal parts में divided है, physical, inorganic और organic chemistry जिनके weightages तो exam में equal है, लेकिन सभी को पढ़ने की ideal approach बिलकुल different है तो इसी approach को अब एक एक करके discuss करते हैं क्योंकि this is your bible for chemistry, need chemistry और हमारा order भी बिलकुल same ही रहेगा and by same I mean the exact opposite नमबर वन, inorganic chemistry ओके, तो inorganic chemistry को आप अपने biology subject से compare कर सकते हैं क्योंकि दोनों के पढ़ने का तरीका काफी हद तक same है पहले तो base को strong करने के लिए आपको 11th की inorganic chemistry के 2 chapters सबसे ज़ादा अच्छे से cover करने होंगे 11th की periodic classification और chemical bonding तो इन 2 chapters को जतना हो सके उतना detail में पढ़ो और अपने सारे concepts clear करते चलो इन 2 chapters पे अच्छे से time देने की ज़रूरत है अब अपनी base strong करने के बाद inorganic chemistry के लिए सबसे important चीज है NCRT तो बस अपनी NCRT पढ़ते जाओ लेकिन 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 इन और गैनिक की NCRT पढ़ना और memorize करना बोलने जितना आसान तो है नहीं इसलिए I have something for you नहीं यह तो पिछली वीडियो का है I have something for you अब मैंसे कई सारे लोग पूछ रहे थे कि अपने MCQs और assertion reason type questions को कैसे strong करें और इसके लिए मुझे यह app काफी useful लगी देखो आपको कोई भी चीज सजेस्ट करने से पहले मैं ensure करता हूँ कि वो चीज सच में useful हो और मैं Memo Neat app को पिछले दो हफ़तों से खुद यूज कर रहा हूँ और मुझे यह app काफी ज्यादा beneficial लगी इसमें around 3000 assertion reason और multiple statement questions है जो कि exact neat 2022 के pattern पे based है और जो चीज Memo Neat को सबसे unique बनाती है वो यह है कि इसमें 30,000 से भी ज्यादा questions है जो कि एक special revision algorithm के साथ aligned है जो भी question आप practice करेंगे वो regular intervals में appear होंगे जैसे first, third और fifth day और आप next level पे तब ही move करेंगे जब आप पहला level correct answer करेंगे आपके chemistry के named reactions और formulas को practice करने के लिए इसमें special features है chemistry में आपको दो sections मिलेंगे for physical chemistry formulas and organic named reactions जहां हर चीज तीन तरह के questions में divided flashcard type questions, match the elements and jumbled word questions सेम तरह का formula section physics formulas के लिए भी available है जहां आप formulas याद कर सकते हैं और फिर revise formula section में जाके उसी की practice भी कर सकते हैं इतना ही नहीं, Memonite के physics section में video lectures भी हैं for all important topics आपको 30 से भी जादा years के previous year questions भी मिल जाएंगे along with video solutions ताकि आप easily work method अच्छे से समझ पाएं इस साल की neat की बात करें तो physics, chemistry और biology paper में 30, 42 और 94 questions respectively Memonite आप से आए थे Memonite test series मेरे हिसाब से तो सब से unique है क्योंकि पूरी test series 100% NCRT based है आप subject wise, unit wise या फिर full length test series ये सारी series unlimited number of times solve कर सकते हैं लेकिन अगर आप इस app को अपनी preparation में use करना चाहते हैं तो आप इसे check out कर सकते हैं और मेरा code नहायत 300 use कर सकते हैं आपको directly 300 rupees off भी मिल जाएगा लिंक description में है तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं अब NCRT को 100% absorb करने के लिए कुछ extra चीज़े आपकी NCRT पढ़ते वक्त आपको कुछ ऐसे tables मिलेंगे इन tables को आपको ignore नहीं करना है लेकिन इनकी सारी values भी याद नहीं करनी है आप इनके orders बना कर याद कर सकते हैं बस important चीज़े साथ साथ highlight करते जाएं और क्योंकि सारी ही चीज़े याद रखनी है तो unlimited revisions करते जाएं लेकिन इसके बाद भी आपके NCRT पर कुछ ऐसे चीज़े होंगी जो आप याद नहीं कर पाएंगे तो इसके लिए आप tricks या acronyms को use कर सकते हैं आपको YouTube पे हर एक topics related tricks मिल जाएंगी या फिर आपके teachers भी आपको इस tricks बढ़ा सकते हैं तो tricks यूज़ करना स्टार्ट कर लो काफी ज़्यादा helpful है ठीक इन ओर्गानिक की तरह और्गानिक की बेस को strong करने के लिए आपको और्गानिक की 11th class का एक chapter organic chemistry, some basic principles and techniques यानि GOC अच्छे से पढ़ना होगा GOC को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा time दो और उसे एक chapter में हर एक चीज़ explore करने की try करो आप अभी GOC पे जितनी ज़्यादा मेहनत करोगे आगे चलके आपके organic chemistry उतनी ज़्यादा strong हो जाएगी अब organic chemistry के सबी teachers usually दो ही तरीकों से पढ़ाते है reaction mechanism wise या फिर chapter wise अब हर teacher का अपना अपना style है लेकिन मेरे हिसाब से chapter wise पढ़ना ही सबसे अच्छा तरीका है और आपको भी chapter wise ही पढ़ना चाहिए क्योंकि इस से चीज़े काफी ज़्यादा simple हो जाती है इस subject में आपके इस teacher से पढ़ रहे है वो काफी ज़्यादा matter करता है तो teacher को अच्छे से चुनें और class notes भी काफी ज़्यादा important है तो class notes को भी regularly revise करते जाएं NCRT की बात करें तो वो भी काफी ज़्यादा important है बेस्ट्रॉंग करने के लिए 11 chemistry का पहला chapter some basic concepts of chemistry अच्छे से पढ़ने की ज़रूरत है और उसके बाद अपनी calculations को fast करने की ज़रूरत है तो अपना calculator use करना बंद करो और practice करते जाओ विड टाइम आपकी calculations काफी ज़्यादा better हो जाएं नहीं in fact physical chemistry के लिए physics से भी ज़्यादा अच्छी calculations की ज़रूरत है क्योंकि मैंने notice किया है कि physical chemistry की questions में options usually ज़्यादा close होते हैं और ज़्यादा twisted होते हैं तो अपनी calculations extremely strong बनाने की काफी ज़्यादा ज़रूरत है आपके physical chemistry के लिए भी teacher की थोड़ी बहुत importance होती है और लोग usually इसके lectures देखते ही हैं लेकिन NCRT को most of the time ignore किया जाता है पर वैसा सही नहीं है आपकी physical chemistry में कुछ ऐसे chapter है जहां NCRT की line से direct सवाल आने के काफी ज़्यादा chances हैं 11th class से states of matter या फिर redox reactions और 12th से solid states, solutions या फिर surface chemistry तो इसलिए physical chemistry की भी NCRT equally important है ओके हमारे subject से related चीज़े काफी हद तक discuss हो चुकी है तो आप कुछ ऐसे important points discuss करते हैं जो chemistry subject के लिए in general applicable है Teachers Chemistry के सभी divisions में teacher से चीज़े पढ़ना more or less important है तो ये है chemistry के some of the best teachers जो मैं आप लोगों को recommend करूँगा Try करें कि आप इनी teacher से पढ़ रहे हैं Coaching Offline में सभी educational giants almost equal हैं तो कहीं से भी पढ़ लो और online में physics वाला से पढ़ो Preferably from your keen batch Textbooks देखो सबसे अच्छा option है कि आपके पास coaching modules हो मैंने अपनी खुद की पूरी preparation में chemistry में NCRT और coaching modules के अलावा कोई और book source use नहीं किया था Mock test आपको regularly mock test देने चाहिए ताकि आप अपनी preparation को analyze कर पाएं Test हमेशा offline mode में ही देने चाहिए और test के बाद test को analyze करना बहुत ज़्यादा ज़रूर है आप एक छोड़ी सी mistake copy भी बना सकते हैं और फिर test में कियोई गलतियां आप उस पे note down कर सकते हैं फिर बस उसी copy को बार-बार revise करते जाएं वो गलतियां आपसे फिर से repeat नहीं होंगी और हाँ एक और important चीज़ जो आपको test देते वक्त धियान में रखनी चाहिए किसी भी question को approach करते वक्त सवाल से पहले options चेक करने चाहिए इससे आपको पहली idea लग जाएगा कि कितनी precise calculations करने की ज़रूरत है और साथ ही आप option elimination से भी सवाल को solve कर सकते हैं अब अगर आपको time table maintain करने में problem हो रही है तो आप एक और note book maintain कर सकते हैं daily entry diary जिस पे आपको ये नहीं लिखना कि आप पूरा दिन क्या करने वाले हैं लेकिन आपको time to time उस पे entry करनी हैं कि आपने दिन में क्या किया ऐसे दिन के end में आप realize कर सकते हैं कि आप कितना time effectively use कर सकते थे और उसी according आप खुद को improve कर सकते हैं अपने daily targets तो आपको set करने ही चाहिए लेकिन उसके साथ-साथ आपको weekly और monthly targets भी set करने चाहिए इससे in the long run आपकी efficiency बढ़ेगी so make sure आप ये चीज अच्छे से follow कर रहे हैं और हाँ motivation आपकी preparation के लिए एक important चीज है लेकिन वो motivation आपके खुद से आनी चाहिए किसी YouTube वीडियो से या फिर किसी और की बातों से जो आप motivate होते हैं उसका कोई फायदा नहीं क्योंकि वो temporary है तो खुद से अपने आपको motivate करनी का एक अच्छा तरीका ये है कि दिन के end में जब आप अपनी daily entry diary review करेंगे तो आपको idea लग जाएगा कि आपका पूरा दिन कैसे गया अगर आपने अपने दिन को अच्छे से utilize किया तो आप एक paper पे अपने लिए AIR 1 लिख सकते हैं और जिस दिन आपको लगे कि आपने अपने पूरा दिन waste कर दिया तब आप अपने आपको 10 ranks नीजे गिरा दो तो फिर अगले 10 दिन आपको continuously मेहनद करनी पड़ेगी ताकि आप हर दिन एक एक rank चड़के वापस AIR 1 पे आ सको तो ऐसे हर दिन मेहनद करके आपको ये try करना है कि आप अपनी पूरी preparation में AIR 1 पे ही अपना spot maintain रखो ये तरीका आपको हर दिन खुद से motivate करने के लिए बहुत ज़्यादा useful है ओके तो chemistry के related हर एक important चीज तो discuss हो चुकी है अब कुछ important points याद रखना Inorganic chemistry Teacher की खास importance नहीं है चाहे तो किसी से भी बढ़ सकते हो NCRT सबसे ज़्यादा important है उसके अलावा कुछ और याद करने की ज़रूरत नहीं है Question practice करने चाहिए लेकिन ज्यादा focus चीज़े याद करने पे होना चाहिए Organic chemistry Teacher की सबसे ज़्यादा importance है मेरे opinion में सबसे best teacher है PWK Pankaj sir NCRT भी काफी important है लेकिन उससे higher level पे जाना भी ज़रूरी है Question practice करना बहुत ज़रूरी है इसलिए theory और practice पे equal focus होना चाहिए Physical chemistry Teacher से चीज़े पढ़ ले तो बैठर है Go for PW's, Surveysal और Reflexer NCRT और extra material equally important है लेकिन आपका सबसे ज़्यादा focus question practice और speed with accuracy पे होना चाहिए Okay so that's it for today Good luck and now go study इसे physical chemistry से याद आया Chemistry के बारे में तो बात हो गई लेकिन अब अगर physics subject को strong करना है तो ये वाली वीडियो पे click करो सारी चीज़े clear हो जाएंगी